DeepinderGoyal, CEO of Zomato, Gurugram में निकलते हैं फूड डिलीवरी करने के लिए, और वो भी अपने वाइफ ग्रेसिया के साथ में। अब ऐसा तो नहीं है कि कंपनी लॉस में जा रही है और सारे DeliveryBoys को DeepinderGoyal ने फायर कर दिया हो, अब कोई भी बचा नहीं है तो वो खुद ही जा रहे हैं फूड डिलीवरी करने के लिए। तो नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। इस वीडियो में मैं बात करूंगा फैक्ट के ऊपर में। जो भी लोग मेरे वीडियो देख रहे हैं अभी, अगर आप स्टार्टअप कर रहे हैं, अगर आप फाउंडर हैं, एंटरप्रेन्योर हैं, हसलिंग कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। DeepinderGoyal, ऐसा तो नहीं इनकी कंपनी लॉस में जा रही है, गुरुग्राम के सेकंड रिचेस्ट पर्सन हैं अभी के टाइम में। अभी DeepinderGoyal गुरुग्राम में 9,300 करोड़ के मालिक हैं सिर्फ गुरुग्राम में। और कंपनी की बात करूं पूरे जोमैटो की, 1.7 बिलियन। तो इतना वेल्थ होने के बाद में, इतना पैसा होने के बाद में फिर भी ये क्यों जा रहे हैं फूड डिलीवरी करने के लिए? और वो भी जो जोमैटो के जो DeliveryBoys जो कपड़े पहनते हैं वो कपड़े पहन के। तो यहाँ पर जो एक रियल एंटरप्रेन्योर होता है और एक जो रियल फाउंडर होता है, उसका रोल प्ले निभाया है जोमैटो के फाउंडर ने। इसका रीज़न क्या था? तो रीज़न ये है कि DeepinderGoyal देखना ये चाहते हैं कि ग्राउंड लेवल पे जो हमारे DeliveryBoys को परेशानियां हो रही हैं, प्रॉब्लम वो फेस कर रहे हैं, चैलेंजेस क्या उन्हें आ रहा है, ठीक है, तो वो फाइंड आउट करने के लिए निकलते हैं फूड डिलीवरी करने के लिए। जब वो निकलते हैं, मॉल में जाते हैं फूड डिलीवर करने के लिए, तो वहाँ उन्हें पता चलता है कि हमारे DeliveryBoys को तो लिफ्ट से जाने की परमिशन, परमिशन ही नहीं है, आज़ादी ही नहीं है, उन्हें स्टेयर से भेजा जाता है। तो वो उन्होंने स्टेयर का रास्ता लिया और फिर दूसरे बार उन्होंने लिफ्ट लेने का ट्राई किया तो वहाँ भी फेल रहे हैं वो, और उन्हें सीढ़ी से ही जाना पड़ा। कुछ देर ऊपर जाके DeepinderGoyal बैठते हैं अपने डिलीवरी एजेंट्स के साथ में और उनकी जो परेशानी है वो शेयर करते हैं, बात करते हैं। तो यहाँ पे DeepinderGoyal ज़मीनी जो सच्चाई है ग्राउंड लेवल पे, ग्राउंड ज़ीरो की, उसे समझने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, कि मैं तो यहाँ पर एसी रूम में बैठा हुआ हूँ, लेकिन मेरे जो डिलीवरी एजेंट्स हैं वो क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, उन्हें तकलीफ तो नहीं है। तो ये होता है रियल फाउंडर। ऐसा नहीं कि बाकियों की तरह कि एसी रूम में बैठ के बस फालतू की बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे फाउंडर्स हैं जो कि इनिशियल डेज में बहुत ज़्यादा काम करते हैं, लेकिन एक बार जब कंपनी ग्रोथ कर जाती है तो वो नीचे देखते भी नहीं है कि उनकी कंपनी के नीचे क्या परेशानियां हो रही हैं। और कहीं ना कहीं इसके कारण बहुत सारे स्टार्टअप शट डाउन हो रहे हैं। क्यों? बिकॉज इन स्टार्टअप्स के फाउंडर्स ज़मीनी स्तर पे, ग्राउंड लेवल पे देखते नहीं है कि हमें और क्या काम करना चाहिए, हमारे लोगों को क्या परेशानियां हो रही है, पेन पॉइंट कहाँ पे है।
चाहे स्विगी हो गया हो या फिर अभी के टाइम में जितने भी सक्सेसफुल जेप्टो है, ब्लिंकिट के फाउंडर हैं, है ना, चाहे और भी जो भी अब तो मर्ज हुआ है जोमेटो में, लेकिन और भी जो बड़े बड़े फाउंडर्स हैं इनिशियल डेज में वो करते हैं वर्कआउट, ठीक है, ग्राउंड पे उतर के, लेकिन बाद में जब कंपनी ग्रोथ कर जाती है तो देखना बंद करते हैं। तो कहीं ना कहीं इसी प्रॉब्लम के कारण कंपनी शट डाउन हो जाती है। जैसे कि आप इसको ले लो, आप बाईजूस के जो फाउंडर हैं, पहले तो बहुत मेहनत किया उन्होंने, एक रूम से स्टार्ट किया पढ़ाना, लेकिन बाद में जब कंपनी बहुत ज़्यादा राइज कर गई, सक्सेसफुल हो गई, तो वो ग्राउंड लेवल पर उन्होंने देखना बंद कर दिया कि हम क्या गलतियां कर रहे हैं जिसके कारण कंपनी शट डाउन हो रही है। और यहीं पे DeepinderGoyal जो है असली रियल फाउंडर हैं वो, जो कि ग्राउंड पे उतर के वो देख रहे हैं, वो देखना चाहते थे कि मेरे जो डिलीवरी एजेंट्स हैं उन्हें परेशानियां क्या हो रही हैं। तो अगर वो उन्होंने अभी देखा है कि परेशानियां ये हो रही हैं कि बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में वो फूड डिलीवरी करने के लिए जाते हैं, तो उस पेन को फील करना चाहते थे, तो अब उसमें वो चेंजेस कुछ करेंगे, उनका ये कहना है। तो ये जो वीडियो है इसमें अगर आप हसलिंग कर रहे हैं, अगर आप एंटरप्रेन्योर हैं, तो ऐसा नहीं कि आप एसी रूम में बैठना है आपको, आपको काम तब भी, भी करना है। कंपनी लॉस में जा रही है तभी भी, अगर कंपनी करोड़ों रुपए कमा रही है तब भी, भी आपको ग्राउंड लेवल पे हमेशा देखना चाहिए, ग्राउंड ज़ीरो पे कि क्या परेशानी आ रही है, तभी वो सक्सेसफुल आपकी कंपनी जो है वो बनती है। और ख़ासकर गुरुग्राम में जो हेडक्वार्टर है जोमेटो का, वहाँ पे तो और अच्छे तरीके से DeepinderGoyal काम कर रहे हैं। तो ये वीडियो बनाने का यही मेरा मोटिव था कि हसलिंग हमेशा करते रहो, हसल करते रहो, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपकी कंपनी ग्रोथ करेगी ये तो आप छोड़ दो। रियल जो फाउंडर होते हैं, फाउंडर का यही काम है कि पेन पॉइंट और उनकी एम्प्लॉय क्या परेशानियां फेस कर रहे हैं, फील क्या कर रहे हैं, पेन पॉइंट कहाँ पे है, वो सॉल्व करना चाहिए, तभी सबके साथ में आपका कंपनी ग्रोथ करता है, जो कि अभी DeepinderGoyal ने खुद ग्राउंड लेवल पे उतर के और महसूस किया उस चीज़ों को। और एक नॉर्मल मॉल के गार्ड से उन्होंने ये सुना कि आपको स्टेयर का यूज़ करना पड़ेगा, और डिलीवरी एजेंट्स के साथ में बैठ के और उन्होंने अपना प्रॉब्लम शेयर किया एक नॉर्मल डिलीवरी एजेंट की तरह ज़मीन पे बैठ के। तो इसे कहते हैं रियल फाउंडर और रियल एंटरप्रेन्योर। इतना पैसा होने के बाद में भी वो अभी भी मेहनत कर रहा है, ऐसा नहीं कि कहीं पे लग्जरी लाइफस्टाइल वो आराम से जी रहा हो, ठीक है, और एसी कमरे में बैठ के कि जो हो रहा है होने दो ग्राउंड लेवल पे, हम तो ऊपर में आ चुके हैं, ठीक है। तो शेयर करिए वीडियो, ये वीडियो मोटिवेट करने के लिए मैंने बनाया है, ताकि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप ये ना समझे कि अब मैंने सक्सेस कर लिया बस हो गया। थोड़ा सा ही सक्सेस में आजकल जो हम हमारा यहाँ एंटरप्रेन्योर है ना, वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। तो आप सक्सेस करो या ना करो, आपको मेहनत करना है अभी भी। आप ये मत समझो कि बस अब हो गया, अब मैंने स्ट्रगल कर लिया, अब मैं सक्सेसफुल हो चुका हूँ कुछ पैसों में ही, अभी आपको और करना है। तो ये सीखने को मिलता है DeepinderGoyal से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और शेयर करिए फ्रेंड्स साथ में। बाय।